वाइज अप गाइज वॉलकम बाइक टू टेकेडी के पी माइनेम इस एदिपकोमार पैत्रोस हो गाइज आज किस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने बलाओ देखे आपका जीमेल आईडी आपकी पासवर्ट भूल गये या फिर कुछ भी हो गया आप रिसेट करना चाहते बट ओ जो आईडी रिसेट नहीं होता है सातीसा आपना इमेल आईडी और पासवर्ट आपको पता है जब भी आप login करते हो तो यह दोनों जो चीज देखे रिसेट और login दोनों चीज आप जबी भी करते हो कोई भी option हो आपको एक ही चीज देखने के लिए मिलता है Gmail could not verify this account belong to you इस type कुछ आपको देखने के लिए मिलता है तो गाइस मेरे पास है बहुत सिंपल ट्रीक जो कि मेरे साथ भी इस type हुआ था मैंने भी बहुत कोशिज किया था लास्ट में यह step को मैंने फोलो किया तो मेरा account जो recover हो गया तो गाइस आपकी भी इस type की problem से तो वीडियो को end तक देखते रहे ना तब यह आपको clear में समझ में आ जाएगा तो गाइस वीडियो में आपको आपकी जो जीमेल आइकाउं रिकोब्र हो जाता है आपकी जो problem solve हो जाता है तो मैं आस अगर तो आपको इस वीडियो जोरुर पसंद आएगा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर सकते हो चैनल पर नया हो तो subscribe और bell icon प्रेस करना मत बोलना क्योंकि इसी टाइप content लाता रहता हूं कि आप password reset करना चाहते हो तो मैं आपको यह पर यह process नहीं बताना बलाओ कि आपकी password को forget कैसे करे करके कैसे करते हो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि password आप बहुत करने के लिए कोशिश की है फिर भी आपकी password reset नहीं हो पा रहा है साथी साथ आप लोग इन करते हो तो यह जो option आपको देखने के लिए मिलता है इस एकाउंट बिलंग टू यू स्टैप को देखने क के साथ और आप और किसी mobile के अंदर login करना चाहते हो यह फिर आपकी email ID को कोई जो reset करने के लिए कोशिश करता रहता है मतलब hijack करने के लिए साथी साथ इस टाइप के प्रबलम के साथ आपको यह देखने के लिए मिलता है क्योंकि Google समझ जाता है आपकी ID के उपार कोई hack कर सकते हैं किसी प्रबलम में है तो Google क्या करता है कि आपकी email जो Gmail Google आपके सकते हो उसको टेमपरारली ब्लॉक कर देते कभी कबर तो पर्मानेटली भी करते बट पर्मानेटली वन पोसेंट और 99 पोसेंट होता है टेपरारली बलॉक दर इसकी बहुत सिंपल सोलीचन है आप कुछी दिनों आभी पहले हुआ था मैंने इस चीज को सलीचन निकला तो मेरे काम हो गया तो मैं भी चाहता है आपकी भी कोई प्रॉब्लम ऐसा है तो सॉल्फ हो जाए तो इस टाइप इंटरफर्स देखने के लिए मिलेगा फॉर्म की आपको क्या करना है कि बहुत सिंपल है जासे इस टाइप कुछ आप फॉर्म देखने के लिए मिलेगा यह सारा चीज डूइड कर सकते हैं यहां पर लिखा हुआ दिके यूज इस फॉर्म इफ इस टैप एभॉब डॉंट वर्क तो आपको यहां पर क्या करना है कि यह के उपर टैप करना है यह के उपर टैप क करने के बाद यहां पर लिखने के लिए इमेल ड्रेस मतलब आपकी जो सबीच्व गिंड हो रहे है उसको डालना बोक्स आपको दिखने के लिए ँच्वल चाहिए हूं इसको डालराइक क्योंकि यह जो इमेल पर आपको गूगल कॉंटाट करेगा आपको link वजाएगा कि आप इसको solution कर सको ओके जैसे कि देख सकते यहां पर और एक next जो box देखने के लिए मिल रहे हैं यहां पर आपको simply लिखना है आपकी problems मतलब आप इस टाइप लिख सकते हो my google account temporarily blocked I could not reset my password तो इस टाइप कुछ लिख देना है first of all यहां पर ध्यान देना है first आपकी जो भी box दिख रहा है यहां पर आपकी email address लिखना है जो कि आपकी reset नहीं हो पार है next आपको contact कौन से कर सके आप Google उसको email address यहां पर डाल देना है next यहां से आप scroll down कर सकते हो जो कि मैंने आप आपको लिख सकता है आपकी email address के साथ क्या problem हो रहा है यह सारे चीज होने के बाद आप सिंपली संबिट यहां से कर देना है okay guys आपको भी यह सारे चीज कंप्लिट कर देना है उसके बाद क्या होता है कि देखें मेरा भी ना account हो गया तो इसी टाइप जैसे ही मैंने संबिट किया करने के बाद eight and nine hour के अंदर मुझे यह option email मिल गया था कि आप अपना जो password को reset कर सकते हो email पर मिल गया और साथी साथ मेरा pop-up screen में already आ गया तो mobile को जैसे कि scroll down करते वाम पर भी देखने के लिए मिल जाता है आपकी data on होगा तो चला यह option आप password आसान से reset कर सकते हो हाँ हो स किसे किसे का हो जाकते 24 hour या फिर 48 hour मैं guarantee देता हूँ गाइस आप इस टाइप करोगे यही Google का बहुत ही बड़ा solution है जो कि Google खुद recommended करता है आपको फिलप कीजिए आपका जो भी चीजे है शेर कीजिए हम उसको verify करेंगे और आपकी password चेंज करने के लिए option देदे तो guys I hope देना चैनल पर नहीं होता सब्सक्राइब और बैल एकन प्रेस करना मदभूना और इंच